कल अजय सिंह चौटाला ने अपने कार्यकर्ताओं के सामने अपने लाडले दुष्यंत चौटाला को कहा कि ये तो मूर्ख था।
और वो अंग्रेजी बोलने वाले थे किसे वो ठगोरे थे। साढ़े चार साल राज में मौज लूट के इसने बना के मूर्ख।
दोस्तों नमस्कार। राजनीति हो या समाज का कोई भी क्षेत्र, जब कभी ये लगता है कि किसी से जनता में कोई नाराजगी है तो फिर जो गार्जियन होते हैं, अभिभावक होते हैं, वो सामने आते हैं और वो अपनी संतान के बारे में ये कहते हैं कि इसको तो कुछ पता ही नहीं था, इसको तो कुछ समझ ही नहीं थी, ये तो बेवकूफ था, मूर्ख रहा ये तो। आपसे सारी बात का जिक्र इसलिए कर रहा हूं कि कल अजय सिंह चौटाला ने अपने कार्यकर्ताओं के सामने अपने लाडले दुष्यंत चौटाला को कहा कि ये तो मूर्ख था, ये तो मूर्ख है। दरअसल था कि अजय सिंह चौटाला अपने कार्यकर्ताओं के साथ संवाद कर रहे थे। आजकल जननायक जनता पार्टी अपने कार्यकर्ताओं को साधने के लिए, कार्यकर्ताओं में जो निराशा थी, हताशा थी, उससे उन्हें बाहर निकालने के लिए जिलावार मीटिंग कर रही है, बैठकें हो रही हैं और बैठकों के दौर चल रहे हैं जिसमें कार्यकर्ताओं के बीच खुद अजय सिंह चौटाला पहुंच रहे हैं। अजय सिंह चौटाला के साथ दुष्यंत चौटाला भी होते हैं और पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष ब्रज शर्मा भी और तमाम नेता भी होते हैं। जननायक जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं में निराशा का आलम यह है कि जो अभी हाल ही में लोकसभा का चुनाव हुआ, उस लोकसभा चुनाव के अंदर पार्टी की स्थिति बहुत खराब हो गई। उचाना विधानसभा सीट, जहां से पिछले विधानसभा चुनाव में यानी कि 2019 में दुष्यंत चौटाला जीत गए थे लगभग 48-50 हजार वोटों से, वहां पर नैना चौटाला को मात्र 45-44 सौ वोट ही मिल पाए। इसके अलावा कई स्थानों पर तो स्थिति ऐसी बन गई कि जननायक जनता पार्टी को नोटा से भी कम वोट मिले। और इस सबके पीछे कारण ये कि कार्यकर्ताओं में भी हताशा और निराशा का माहौल है, कार्यकर्ताओं में गुस्सा भी है। कार्यकर्ताओं में गुस्सा इस बात को लेकर के है कि जो साढ़े चार साल तक आप सरकार में थे, यानी कि दुष्यंत चौटाला हरियाणा के उप मुख्यमंत्री थे, कार्यकर्ताओं को यह लगता है कि उनकी पूछ नहीं थी, उनको पूछा नहीं गया। कार्यकर्ता कहते हैं कि उस समय तक डॉक्टर अजय सिंह चौटाला, दुष्यंत चौटाला, दिग्विजय चौटाला, नैना चौटाला, यानी कि जो चौटाला डॉक्टर अजय चौटाला परिवार था, जब तक सत्ता में रहा तो उनसे वो बात भी नहीं होती थी। और इस गुस्से की काट के लिए तमाम प्रकार के जो पैर पैंतरे चले जाते हैं, जो नुक्ते बनाए जाते हैं, वो सब चल रहा है और हमेशा हुआ करता है। ये ये कोई नई बात नहीं है, हमेशा हुआ करता है। और मैंने आपको पहले ही कह दिया कि राजनीति हो चाहे समाज की बातें हो, जब जब कभी लगता है कि संतान से, औलाद से कहीं कोई गलती हो गई, तो फिर उसके लिए जो गार्जियन होते हैं, अभिभावक सामने आ जाते हैं। आप पहले सुनिए अजय सिंह चौटाला ने कहा क्या।
ये ड्राइंग रूम में जब इस दुष्यंत के पास वो अंग्रेजी बोलने वाले बैठे रहा करते ना, तब मैं ये सोचता था भी नौजवानों की टीम खड़ी हो रही है, क्या पता ये क्या परिवर्तन कर दे। और वो अंग्रेजी बोलने वाले थे किसे, वो ठगोरे थे। साढ़े चार साल राज में वो लूट के इसने बना के मूर्ख। सामने तो वही बैठे हैं, पुरानी है।
तो अजय सिंह चौटाला कह रहे हैं कि जब दुष्यंत चौटाला उप मुख्यमंत्री थे तो ड्राइंग रूम के अंदर वो जो इंग्लिश बोलने वाले वो पढ़े लिखे लोग हुआ करते थे, अपने आप में जो पढ़े लिखे लोग हैं, और कह रहे हैं कि वो लोग इनको मूर्ख बना गए। और दुष्यंत चौटाला को फिर समझा रहे हैं कि देखो जो सामने बैठे हुए कार्यकर्ता हैं यही हमारी ताकत हैं। वो लोग थे जो सत्ता के दौरान तुम्हारे साथ थे, वो आज कहां हैं? ये एक पिता अपने पुत्र को, अपनी संतान को समझाया भी करता है। और जो मैं आपसे बता रहा हूं कि ये वैसे चौटाला परिवार के अंदर, ताऊ देवीलाल परिवार के अंदर कोई पहला वाकया नहीं है। कभी आपसे विस्तृत चर्चा करूंगा, लेकिन आपको शॉर्ट में बताऊं, एक वो दौर था 1977 से 1980 तक जब चौधरी देवीलाल हरियाणा के मुख्यमंत्री थे। पूरे देश के अंदर जनता पार्टी का राज था। ऊपर केंद्र में मोरारजी देसाई प्रधानमंत्री थे और नीचे हरियाणा में चौधरी देवीलाल मुख्यमंत्री हुआ करते थे। और उस समय षड्यंत्र चल रहे थे चौधरी देवीलाल को लेकर के। षड्यंत्र थे कि इनको देवीलाल जी को सत्ता से कैसे हटाया जाए, और विपक्ष के लोगों के हाथ में एक मुद्दा लग गया। वो काली विपक्ष नहीं, वो चौधरी देवीलाल की जो मुखालफत करने वाले या उनके खिलाफ का जो सिंडिकेट था जन, जनता पार्टी के अंदर भी, उनके हाथ में एक मुद्दा लग गया। मुद्दा ये था कि चौधरी ओम प्रकाश चौटाला अपने विधायकों, अपने परिजनों के लिए विदेश से आए थे तो घड़ियां लेकर के आ गए और उसको उन्होंने दर्ज नहीं करवाया। जो घड़ियां वो लेकर के आए उनको पकड़ लिया एयरपोर्ट के ऊपर, और एयरपोर्ट पर घड़ियां पकड़ने के बाद में चर्चा चल पड़ी और बात ये चली कि जो चौधरी देवीलाल के विरोध में जो काम करने वाला सिंडिकेट था, जो चौधरी देवीलाल के विरोध में जो रणनीति बनाने वाला जो सिंडिकेट था, जो लोग थे, उन्होंने इस बात को हवा देनी शुरू कर दी कि देवीलाल जी का बेटा चौधरी ओम प्रकाश चौटाला तो घड़ी तस्करी कर रहा था। चौधरी देवीलाल को समझाया गया कि कहीं ऐसा हुआ तो लोग इसको मुद्दा बना देंगे और अगर मुद्दा बन गया तो फिर बात बड़ी हो जाएगी। हालांकि वो कोई बड़ी बात थी नहीं, आपसे कभी विस्तृत चर्चा करूंगा इस पर। ये बड़ी अच्छी इंटरेस्टेड स्टोरी है, आप भी सुनेंगे उसको कि कोई बड़ी बात थी नहीं।
आज भी ऐसा कई बार होता है, जो लोग लाते हैं वो पूरी आमद में दर्ज नहीं कराया जाता और उसको फिर एयरपोर्ट में कभी बार तलाशी हो जाती है और कई बार निकल जाते हैं, एक मात्र टैक्स भर के और उसको फिर वैलिड हो जाया करता है वो। लेकिन क्योंकि वो सत्ता से जुड़ा हुआ मामला था तो चौधरी देवीलाल को उनके लोगों ने बताया कि अगर कहीं ऐसा हुआ तो फिर सत्ता को खतरा हो सकता है, आपके मुख्यमंत्री की कुर्सी पर ये लोग नजर लगाए हुए हैं। और चौधरी देवीलाल बहुत भोले भाले आदमी थे। चौधरी देवीलाल ने उसका रास्ता निकाल लिया, कह दिया कि भाई ओम प्रकाश चौटाला से मेरा रिश्ता नहीं है। बात खत्म हो गई, बात सारी वापिस आ गई, रिश्ते सारे बन गए। यहां तक तो बात नहीं गई, लेकिन अजय सिंह चौटाला ने अपने कार्यकर्ताओं को साधने के लिए ये जरूर कह दिया कि भाई दुष्यंत चौटाला जी जो आपके नज़दीक लोग रहा करते थे वो आपको मूर्ख बना के चले गए। कहने का मकसद ये था। और दूसरा मकसद ये था कि कार्यकर्ताओं को ये बताना कि भैया आपका तो मान सम्मान तब भी था, आज भी है, ये तो दुष्यंत चौटाला से ही भूल हो गई थी। तो ये राजनीति के पैर पैतरे हैं और ये पैर पैतरे हमेशा चुनाव में खासकर आजमाए जाते हैं। जब मल्ल अखाड़े में होते हैं, जब मल्ल कुश्ती लड़ते हैं पहलवान, तो उस समय तरह तरह के पैतरे होते हैं कि सामने वाले पहलवान को चित्त कर लिया जाए। और यही राजनीति के अखाड़े में भी कुछ ऐसा ही है। और राजनीति के इस अखाड़े के अंदर डॉक्टर अजय सिंह चौटाला ने यह दाव चल दिया और कह दिया कि भैया दुष्यंत चौटाला मूर्ख थे। तो दोस्तों ये चुनावी समर है, चुनावी समर शुरू हो चुका है और इसके अंदर इस प्रकार की तमाम बातें चलेंगी। तमाम नेता, तमाम राजनीतिज्ञ, गलती शलती, भूल चूक, माफी, ये सब कुछ चलेगा। जब तक चुनाव चलेगा तब तक ये सब चलेगा और इन्हीं के आधार पर ही कुछ ना कुछ चुनाव की रणनीति भी चलेगी। वैसे आपको क्या लगता है कि क्या जननायक जनता पार्टी का रूठा हुआ कार्यकर्ता वापस आ जाएगा? आपको क्या लगता है कि क्या जननायक जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं में कहीं वाकई कोई निराशा या हताशा है? और आपको क्या लगता है कि 2024 के चुनाव में खासकर जननायक जनता पार्टी का प्रदर्शन कैसा रहेगा? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Desh Rojana का यूट्यूब चैनल। सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही Desh Rojana की खबरें सबसे पहले देखने के लिए प्रेस कीजिए बेल आइकन।